हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं काफी अच्छे होंगे। सो गाइस फाइनली आपका आ चुका है आज SYNTAX. इससे पहले तीन चैप्टर कंप्लीट करवा दिया हूं, रिवीजन टाइप का क्वेश्चन है, Practice Set है, noun, pronoun and time and tense completed. Syntax है गाइस आज का। तो गाइस मैं बता दूं अगेन आपके लिए टॉप कॉन्सेप्ट के साथ, टॉप क्वेश्चंस के साथ और उतना ही खतरनाक लेवल का एक्सप्लेनेशन के साथ आपके सामने हाजिर हो गया हूं। ज्यादा ज्यादा गाइस आपके लिए एक छोटा सा रिमाइंडर है, आप में से कोई भी लोग Air Force, Navy, NDA किसी चीज का तैयारी कर रहे हो और स्पेशली Air Force वाले आपके लिए July स्पेशल करके आपके लिए एक बेस्ट टेस्ट सीरीज परीक्षा पे लॉन्च की गई है, जो कि आपके एग्जाम को बिल्कुल मद्देनजर रखते हुए ही तैयारी की गई है। और इन टेस्ट सीरीज आप लगाओ भाई, लेवल देखना टेस्ट सीरीज का, मैं खुद इसको देखा हूं, माइंड ब्लोइंग है गाइस। रिकमेंड करता हूं एक बार जाओ, डिस्क्रिप्शन चेकआउट करो, परीक्षा ऐप का लिंक है और कूपन कोड लगाओ। देखो 299 का ये कोर्स है, पर मतलब टेस्ट सीरीज है, अगर मेरे कूपन लगा तो ई लेवल फिफ्टी, तो मात्र 149 ही आपको पेड करने पड़ेंगे इन इन टेस्ट सीरीज के लिए। बस करना क्या, डिस्क्रिप्शन जाना है, डाउनलोड करो और सिंपल सा ये कोड लगाओ और कोई सा भी परचेज करो, आपको 50% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। होप करता हूं गाइज। और देखो यहाँ पे ना लाखों स्टूडेंट के बीच में ना आपको लेवल पता चलेगा कि भाई आपका कैसा रैंक है, क्या हो आपका, आपका तैयारी कैसा है। तो अभी तो गाइज मस्ट है लगाना, क्योंकि एग्जाम भी आपके नियर में है। आओ गाइज शुरू करता हूं पहला क्वेश्चन। तो गाइज देखना पहले क्वेश्चन का लेवल देखो और एक्सप्लेनेशन का लेवल देखो, अगर मजा ना आ गया ना तो फिर जो कहना सो कहता कि द आरबीआई विच मॉनिटर्स, ठीक है, banking operations don't have the resources to carry out investigation, no error। देखो गाइस सबसे पहले ये SYNTAX का बहुत ही प्यारा सा कॉन्सेप्ट है कि सिंगुलर सब्जेक्ट लिखो, कलम कॉपी निकाल के मेरे भाई लिखो कि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब लगेगा। मेरे प्यारे साथियों लिखिए, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब लगेगा। तो जरा बजा बताना, सब्जेक्ट तो सिंगुलर का बात कर रहा, लेकिन यहां पे गाइस जो डोंट दिया है क्या ये सेटिस्फाइड कर रहा है यहां पे? बिल्कुल नहीं। तो होगा क्या सर? डजंट होगा। Option number B is the absolutely right here. Go for the next one guys, go for the next one. Though poverty is still rampant in Indian economic growth and commercial development has served to reduce them substantially over the years. Guys ये भी अगेन बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है, लिखना कि यदि दो सिंगुलर सब्जेक्ट एंड के द्वारा जुड़े हों तो उन्हें प्लूरल समझकर प्लूरल वर्ब दिया जाता है। हमने क्या बोला, यदि दो सिंगुलर सब्जेक्ट, तो भाई हमने देख लेते एंड कहाँ पे सर, यहाँ पे एंड है, तो Indian economic and commercial development, sir दोनों का दोनों सिंगुलर है, जुड़ा सर किससे, एंड से जुड़ गया। जब सर ये एंड से जुड़ गया तो हम इसे प्लूरल समझेंगे और प्लूरल वर्ब का प्रयोग करेंगे। तो सर हम यहाँ पे हैज का प्रयोग किए हैं जो कि गलत है, होना क्या चाहिए था, हैव। तो guys option number C is the absolutely right here. उम्मीद करता हूं गाइज हमारे एक्सप्लेनेशन से आप पूरा पूरा सेटिस्फाइड होते होंगे और थैंक यू सो मच जो आप लोगों का जो इतना सपोर्ट रहा ना गाइज, बहुत अच्छा लगा देख के आप लोगों का ये सपोर्ट। तो आओ गाइज बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जो कि कुछ इस प्रकार से है। The sum and substance of his speech were essentially anti establishment no error. Guys ये बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, लिख ही लो गाइज ये SYNTAX. और भाई इतने भाई आपके हर एक एग्जाम में ये इस कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। लिखना अभी तो जाने के सर एंड के द्वारा जुड़ा हो तो भाई सिंगुलर और सिंगुलर वर्ब मतलब सिंगुलर समझते हैं और वर्ब प्लूरल लगाते हैं, लेकिन यदि एंड के द्वारा दो ऐसे शब्द आपस में जुड़े हों जो सदा जोड़े में बनकर आते हो, एंड से जुड़े रहने के बाद बावजूद भी हम सिंगुलर समझ लेते हैं और सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करते हैं। अब गाइज मैं बताऊं, सम एंड सबस्टेंस हमेशा पेयर में आते हैं, हमेशा साथ में आते हैं। अगर एक यहां से निकल जाए तो दूसरी की महत्ता कम जाएगी। जैसे ब्रेड एंड बटर, सॉरी है ना, ब्रेड एंड बटर तो हमेशा साथ में ही आता है, ठीक। तो गाइज ये दोनों का दोनों क्या है, हमेशा सदा जोड़े में बन के आते हैं। तो गाइज ऐसी कंडीशन में आपको करना क्या है कि दोनों को एक ही समझकर हम लगाएंगे सिंगुलर ना कि प्लूरल। तो अब यहाँ पे वर लगाया है, क्या सही है सर? बिल्कुल सर गलत है, वो होगा। तो गाइज पहले वाला और ये वाला दोनों में आप डिफरेंट समझना, समझिएगा क्वेश्चन को गाइज, तब जाके आपको चीजें समझ में आएंगी, अदरवाइज आप गलती कर दोगे। ये कॉन्सेप्ट ही ऐसा है, ये पूरा का पूरा सेंस पे बनने वाला है, ठीक है गाइज। बस इतना जानो कि दोनों हमेशा सदा पेयर में बनते बन के आता हो, अगर एक एक ना हो तो दूसरी के महत्ता ना होगा, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में हम क्या करेंगे, सिंगुलर का प्रयोग करेंगे हर कुछ, चाहे वह एंड से ही क्यों ना जुड़ा हो, दो दो सब्जेक्ट इजेंट मैटर, ठीक है। होप करता हूं चीजों को समझ पा रहे होंगे। Go for the next question guys, go for the next question. Neither the price nor the quality of products have changed, no error. Guys बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है, लिखना यदि और या नॉर के द्वारा दो सिंगुलर सब्जेक्ट आपस में जुड़े हों तो वर्ब भी सिंगुलर रहता है। क्या बोला, यदि और या नॉर के द्वारा दो सिंगुलर सब्जेक्ट, तो गाइज और या नॉर के द्वारा the price the quality singular subject जुड़ गया, तो गाइज क्या होता है, वर्ब भी सिंगुलर होता है। तो सर यहाँ पे हैव कर दिया, ये तो बिल्कुल गलत किया है सर, यहाँ पे हैज होना चाहिए। तो option number D is the absolutely right here, ठीक है, ए बी सी डी या। तो go for the next one. आप चीजों को गाइस समझो, ठीक है, ऑप्शन पता नहीं आप लगा लेना, ठीक है। हैव के जगह पे सिर्फ और सिर्फ हैज लगाना, सिंपल सा गाइज, यही फंडा। अब चीजों को समझो गाइज, मेरा एक्सप्लेनेशन, और प्लीज हम्बल रिक्वेस्ट है कि जो भी बताऊं वे प्लीज आप लिखते रहना, ठीक है। चलो go for the next one guys. <clears throat> Okay, here is the question, either the boys और the girls right are responsible for the vital mistake no error. कहता है क्या ईदर द बॉयज, <clears throat> ठीक है, और the girls are responsible for the vital mistakes. Guys please pen and paper निकालो, मतलब कॉपी कलम लिखो कि यदि नॉर या और के द्वारा दो प्लूरल सब्जेक्ट आपस में जुड़े हों तो क्या करेंगे, वर्ब भी प्लूरल रहेगा। तो गाइज यहां पे बताओ, द बॉयज सर प्लूरल है, द गर्ल्स सर प्लूरल है, जुड़ा किससे सर, और से जुड़ा। तो जब सर दोनों प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल लगाओ ना, प्लूरल लगेगा कि नहीं गाइस, वर्ब लगेगा। तो सर वर्ब भी यहाँ पे प्लूरल लगेगा। तो सर जब मैं चेक करने गया तो वर्ब, वर्ब तो ऑलरेडी से प्लूरल लगा रखा है, इट मीन सर ये क्वेश्चन का नो एरर है। तो option number is the absolutely right here. <clears throat> Go for the next one guys, hope करता हूं आपको मजा आ रहा होगा गाइज। चलो guys, here is the question, because the refuse of follow the dress code neither Shivam nor her friends is invited to the function, no error. <clears throat> Okay, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, लिखना और या नॉर वाला पूरा का पूरा डाउट ही मैं क्लियर कर दूं, एक भी क्वेश्चन गाइस इससे आपको छूटने नहीं चाहिए। और या नॉर के द्वारा लिखना, यदि और या नॉर के द्वारा एक सिंगुलर तथा एक प्लूरल सब्जेक्ट आपस में जुड़ जाएं तो पहले तो प्लूरल आएगा ही आएगा, बाद में सॉरी पहले सिंगुलर आएगा बाद में प्लूरल आएगा। सॉरी गाइस, यदि और या नॉर के द्वारा एक सिंगुलर तथा दूसरा प्लूरल सब्जेक्ट आपस में जुड़ जाएं तो पहले सिंगुलर आएगा बाद में प्लूरल, प्लूरल आएगा, लेकिन वर्ब का चयन हम करेंगे और या नॉर के द्वारा जुड़े दो शब्दों के क्रिया का निर्माण बाद वाले के द्वारा करेंगे। इट मीन्स गाइज कि और या नॉर के द्वारा एक सिंगुलर और एक प्लूरल सब्जेक्ट जुड़ जाए, राइट। तो आओ गाइज देखते हैं पहले क्वेश्चन में, तो नॉर, शिवम और हर फ्रेंड्स, तो सर शिवम सिंगुलर ये प्लूरल, तो हम जो अब क्रिया का चयन करेंगे ना, नॉर के बाद वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग क्रिया का चयन करेंगे। तो sir her friends it's a plural, तो सर जब ये प्लूरल है तो यहाँ पे इज सेटिस्फाइड करेगा क्या? बिल्कुल नहीं करेगा सर। तो यहाँ पे लगाओ ना आर, इतना इजी क्वेश्चन है भाई, मक्खन है ये क्वेश्चन में, इज के जगह पे आर लगाओ, ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो यहाँ पे option number C is the absolutely right here. देख रहे हो क्वेश्चन कितना प्यार से बता रहा हूं, एकदम कोई जल्दीबाजी नहीं, एकदम आराम से क्वेश्चन कॉन्सेप्ट सीखते जाओ, रिवीजन भी हो रहा है, जो बंदा Practice Set लगाना चाहता है क्वेश्चन बहुत सारा मिल रहा है, अच्छे लेवल का क्वेश्चन है गाइज। आओ गाइज इसे देखते हैं।
कहता some colleges has set up a small tutorials groups for close relationship between professor and students, no error. Okay guys, again concept लिख लो, क्योंकि कॉन्सेप्ट प्लस क्वेश्चन तब जो मजा आता है ना, एक ग्रेड का मजा आता है गाइस, ठीक है। तो कहता है कि सम कॉलेजेस, पहले देखते हैं क्वेश्चन में सम कॉलेजेस की बात कर रहा है, ठीक है। तो आओ गाइस क्वेश्चन बना ही लेते हैं। तो देखो गाइज होता क्या है कि प्यूरल सब्जेक्ट के साथ प्यूरल वर्ब लगेगा, तो सिंपल सा guys some colleges it's a plural, तो सर वर्ब सिंगुलर है तो चलेगा क्या? नहीं सर, तो हैव होगा। ऑप्शन नंबर ए सेटिस्फाइड कर रहा है। कितना इत्तू सा क्वेश्चन था और देखने में क्वेश्चन इतना बड़ा लग रहा है, कौन और आंसर कितना निकला था इत्तू सा। तो वही बात है गाइज, क्वेश्चन देख के कभी भी घबराना नहीं चाहिए। Not only the student but the teacher also have tired for good results, no error. हम भी मेहनत कर रहे हैं आपके लिए और आप भी अपने आप के लिए मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। किसके लिए? फॉर गुड रिजल्ट के लिए। आखिर यही क्वेश्चन कर रहा। तो देखो इस क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट लिखना कि यदि दो subject not only but also के द्वारा जुड़ा हो तो वर्ब अंतिम वाले सब्जेक्ट के अनुसार होगा। तो sir not only student but the teacher also, तो बट के मतलब नॉट ओनली बट आल्सो, तो इसके बाद वाला से के जो भी सब्जेक्ट होगा इसके हिसाब से लगेगा। Sir teacher it's a singular, singular है सर, तो यहाँ पे प्लूरल चलेगा है वे, बताइए चलेगा क्या सर? नहीं चलेगा, तो लगा दो है जे। तो option number C is the absolutely right here. Go for the next one guys. Silver as well as cotton have fallen considerably in prices in recent recent days. Concept लिखना गाइस, बहुत ही प्यारा सा कॉन्सेप्ट है कि यदि दो subject as well as, along with, with, together, together with, like, unlike, expect, expect, rather than and not but के द्वारा जुड़ा हो तो वर्ब प्रथम के हिसाब से लगेगा। तो प्रथम वाले वर्ब इससे दो जुड़ा तो भाई सिल्वर, सिल्वर के अकॉर्डिंग ये वर्ब सही चलेगा, सही चल रहा है क्या गाइज बताना? सर गलत है, तो लगा दो ना, क्या लगेगा यहाँ अपने हिसाब से, ठीक है। तो go for the next one guys. A series of matches, भाई साहब जहर कॉन्सेप्ट है, ये क्वेश्चन को मिस मत करना ना। A series of matches were to be played between India and Pakistan before the scandals of spot fixing, no error, ठीक है। देखो गाइस इतना अच्छा सा क्वेश्चन है, इस कॉन्सेप्ट को प्लीज लिखना गाइस, बहुत ही जबरदस्त कॉन्सेप्ट है। A set of, a chain of, a team of, a band of, a crowd of, बहुत सारे होते हैं, ए बेंच ऑफ हो गया, फ्लॉक ऑफ हो गया, a class of, a army of, ये सब it is guys, ये सब होते हैं ना, जैसे एक कलेक्शन ऑफ, ये सब के साथ प्लूरल काउंटेबल नाउन आते हैं और प्लस सिंगुलर वर्ब आते हैं। किस वर्ब कैसा? सिंगुलर। तो सर ये series of plural countable noun आया ना गाइस, काउंटेबल नाउन, लेकिन वर्ब सिंगुलर, तो सर वर कर दिया है, बिल्कुल गलत है सर, लगा दो वाज वहां पे, सही हो जाएगा। चलो सर आपका बात मान के वाज लगा दिया, option number B is the absolutely right here. यहाँ पे वर ना होके वाज होगा, ठीक है। Go for the next one guys.
It is appears that the most of the students from these schools has done their studies from a technical institute, institutes no error. Hmm, well guys, ये क्वेश्चन क्या कहता है, पहले गाइस ध्यान से क्वेश्चन पे पढ़ो, कॉन्सेप्ट लिखो guys, most of plus plural countable noun plus plural verb. क्या बोले? मोस्ट ऑफ प्लस प्लूरल, तो most of plus sir plural countable noun आ गया, तो सर वर्ब कैसा आएगा? प्लूरल ना, तो हैज सही है क्या सर? हैव लगा दे, बिल्कुल लगाएंगे। Most of plus plural countable noun plus plural verb, यही कॉन्सेप्ट है गाइस, एकदम कॉन्सेप्ट लिखते चलो। माजा भाई कह तो रहे हैं, माजा इंटू हंड्रेड तो दिला ही दूंगा, ठीक है। तो आज यहाँ पे हैव, तो ऑप्शन नंबर सी सेटिस्फाई करा। Go for the next one guys. Most of the milk was boiled over due to her carelessness and childish nature. Okay, अब देखना अगेन मोस्ट ऑफ का कॉन्सेप्ट मैं यहां पे खत्म ही कर दूं। अगर मोस्ट ऑफ के बाद अनकाउंटेबल नाउन आता है तो वर्ब भैया सिंगुलर आएंगे, तो वर्ब भैया सिंगुलर आएंगे। पहले बताओ मोस्ट ऑफ के बाद अनकाउंटेबल नाउन है कि नहीं है? तो सर वर्ब भी सिंगुलर ही आया है, मतलब क्वेश्चन में नो एरर है, तो नो एरर लगा देंगे, ठीक है। होप करता हूं चीजें समझ गए होंगे। Go for the next one. I wish I am the richest person of the whole world, whole wide world, ठीक है, ये अपना इच्छा जाहिर करता है। तो लिखना गाइस कॉन्सेप्ट, ठीक है, मजा आ जाएगा कॉन्सेप्ट में। भाई जब भी कभी ऐसा कल्पना की जाए जिसका संभव होना वर्तमान में असंभव हो, तो भैया उसे दर्शाने के लिए सारे सब्जेक्ट के साथ केवल वर का प्रयोग किया जाता है। अब बताना, मेरा ऐसा इच्छा है कि मैं पूरे वर्ल्ड वाइड, पूरे भाई मैं पैसे वाला बन जाऊं, ये पॉसिबल है क्या? असंभव है, मोस्टली असंभव है। तो गाइस ये जब असंभव है तो इसे दर्शाने के लिए आप वर लगाओगे ना कि एम। तो I wish I were the richest person, ठीक है, काल्पनिक घटनाओं को दर्शाने के लिए भी वर का प्रयोग ही करते हैं, तो एम नहीं वर। तो option number A is the absolutely right यार। Go for the next one. If I had been in the in in your place, मैं यदि तुम्हारे प्लेस पे होता तो I would not have taken this decision. Okay, देखो अब ये कॉन्सेप्ट देखो, यदि ऐसे कल्पनाओं को दर्शाना हो जिनका संभव होना भूतकाल में असंभव था, तो सारे सब्जेक्ट के साथ हैड बीन का प्रयोग होगा। किसका? हैड बीन का। तो अब जरा बताना कैसी बोली, ऐसी कल्पनाओं जो द, जिसका मतलब ऐसे कल्पनाओं को दर्शाना जिसका संभव होना भूतकाल में असंभव था, तो if I had been in your place, तो अभी बता रहा है, तो क्या ये भूतकाल में पॉसिबल है क्या? अभी हम जो बता रहे हैं कि काश भाई मैं अपना मतलब ये कर लेता, मेरा एज निकलने से पहले ही मुझे पता चल जाता कि भाई Air Force Navy ये सब कुछ चीज होते हैं, तो अभी मैं बता रहा हूं, किसी के साथ शेयर कर रहा हूं, तो क्या ये पास्ट में जाके चीजें सही हो सकती है क्या? बिल्कुल नहीं। तो ऐसे ऐसी घटनाओं को दर्शाने के लिए सिंपल सा हैड बीन लगता है। तो सर यहाँ पे तो हैड बीन लगा रखा है, it means no error. Go for the next one.
You should need my help, please feel free to tell me doubts it, doubt it, no error, right. देखो ठीक ना, ये भविष्य की बात कर रही है, तो भविष्य की कल्पनाओं को दर्शाने के लिए सब्जेक्ट के साथ वाक्य के आरंभ में शुड का प्रयोग होता है। किसका गाइस? शुड का प्रयोग होता है। तो you should बिल्कुल सही है, तो यहां पे भी नो एरर, शुड आरंभ में होगा। मतलब क्या बोला, भविष्य की कल्पनाओं को दर्शाने के लिए सारे सब्जेक्ट के साथ वाक्य के आरंभ में शुड लगेगा, ना कि बाद में। तो शुड you ऐसे करके, ठीक है, तब जाके ये चीजें का सही होगा। Go for the next one. If we had been, if we had been one more good batsman in our team, we would have won the all the matches, no error. Hmm, well guys क्या कहता है, यदि किसी को किसी प्रकार की कभी मतलब कमी का एहसास हो तो उसे दर्शाने के लिए हम सब्जेक्ट के साथ हैड लगाते हैं, ओनली फॉर हैड, ना कि बीन। तो गाइस क्या कहता है कि यदि भाई एक और बैट्समैन हमारे टीम में होता ना, तो काश हम लोग मैच, मतलब हम लोग मैच जीत गए रहते हैं ना सारे मैचेज। तो कमी की दर्शाने की बात की जा रही है तो यहाँ पे हैड लगेगा, ओनली बीन कैसे लगा दिया, बिल्कुल भी नहीं, ओनली फॉर हैड, तो बीन को हटा दो। Go for the next one. कहता है कि there today there is over 1 billion people living in poverty in developing countries, no error. Guys मेरा बात को ध्यान से रखना, देयर आ रहा ना वाक्य में कि देयर के बाद आने वाली क्रिया उस शब्द के अनुसार रहेगी जिनके लिए इसका प्रयोग होगा। तो क्या करा कि टुडे आज के दुनिया, आज भी ओवर, अब यहां पे देयर का जो प्रयोग हुआ है ना, ये 1 बिलियन पीपल के लिए हुआ है, तो सर इसके अकॉर्डिंग मुझे वर्ब लगाना होगा, तो यहां पे इज चलेगा सर, नहीं तो आर लगा देते हैं, बिल्कुल आर लगाएंगे। टुडे there he there are, ना कि देयर इज. तो option number 1 is absolutely right here. Go for the next one guys. There are a number of people of every class and nationality who doubts that their truth, who doubts the truth of his statement. कहता है कि there are a number of people of every class and nationality who doubts the truth of his statement. ये गाइस आपके बैंक का लेवल का क्वेश्चन देख रहे हो, आप इसे बनाओगे, लिखो कॉन्सेप्ट लिखो कि a number of plus plural countable noun plus plural verb. तो sir a number of plus plural countable noun, तो सर प्लस क्या आएगा, प्लूरल वर्ब। तो सर यहां पे जो डाउट किया है, डाउट्स किया हुआ सही है क्या नहीं सर, वहां पे सिंपल सा डाउट होगा, तब जाके चीजें सही होंगे। Go for the next one. Again मैं ये बैंक का क्वेश्चन लिया हूं। The number of ATMs are being increase to serve the customer better than before, no error. देखो गाइज मैं लास्ट में क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा अप कर देता हूं ताकि आप हुए भी, आप भाई जा एक बार बताओ, अधिक लेवल का क्वेश्चन, हार्ड लेवल का क्वेश्चन बनाना कोई गलत बात तो नहीं है। और जब हम बना रहे हैं, देखो हमेशा ना अपना तैयारी एक कदम आगे ही करना चाहिए। अगर मैं हार्ड बना, बना लूं तो इजी तो ऑटोमेटिक बन जाएगा। तो इसीलिए गाइज मैं ना हर टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में फिट कर देता हूं, ठीक है। चलो तो गाइज यहाँ पे कॉन्सेप्ट लिखो कि द नंबर ऑफ के बाद नाउन चाहे जैसा हो, वर्ब हमेशा सिंगुलर रहेगा। तो द नंबर ऑफ के बाद नाउन प्लूरल है लेकिन वर्ब हमेशा सिंगुलर, तो यहाँ पे आर ना होके गाइज क्या होगा, इज होगा। Go for the next one guys. कहता है कि none of us were really very happy when the guest got entry in the house. ये भी अगेन आपके पीएनबी बैंक में क्वेश्चन पूछा था। गाइस लिखना कि नन जो होता है ना सिंगुलर है और सिंगुलर वर्ब लेते हैं, तो नन सिंगुलर, तो वर्ब भी तो भैया यहाँ पे सिंगुलर ही होना चाहिए था, वर्ब नहीं होके वाज होगा। तो option number is the right. Go for the next one. कहता है कि more than one student, more than one student have pass tax exams. Guys ये क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस प्रिंट हो गया है। More than one student have passed the exam, passed the exam, guys यहाँ पे स्पेस मतलब भूल गया, ठीक है, थोड़ा सा दिक्कत हो गया। Of their, of their terminal test, ठीक है। तो बेसिकली कहता क्या कॉन्सेप्ट कि मोर देन यदि एक साथ आए तो नाउन तथा वर्ब दोनों का दोनों सिंगुलर रहता है। तो मोर देन वन एक साथ आया तो नाउन भी सिंगुलर, तो भैया वर्ब भी सिंगुलर, तो हैव, हैव होगा क्या नहीं सर, क्या होगा, हैज। तो go for the next one guys. More sorry more persons than one has been in, involved in the quarrel over the land. Okay guys लिखना concept, more plus plural countable noun plus than plus one, तो प्लस प्लूरल वर्ब आएगा ना कि सिंगुलर वर्ब। तो गाइज यहाँ पे हैव, हैव आएगा ना, हैज होगा क्या नहीं। तो कॉन्सेप्ट लिख लो कि मोर, सॉरी कि मोर प्लस पीसीएन बोले तो plural countable noun plus than plus one, तो गाइज वर्ब जो है वो ये क्या आएगा, प्लूरल। तो भैया प्लूरल वर्ब लगाओ ना, तो option number B is absolutely right here. Go for the next one guys. No sooner the advertisement appeared in the newspaper newspaper than there there was a rush on the booking center, ठीक है, booking counter, sorry guys booking counter लिखा हुआ है। गाइस कॉन्सेप्ट लिखना कि no, neither, not, never, nor plus auxiliary verb plus subject, और वर्ब कैसा गाइस, प्रिंस जो भी आएगा गाइस वर्ब प्रिंसिपल वर्ब आएगा उसके बाद, ठीक है। तो देखो नो सुनर, उसके बाद क्या बोला भैया, एक्सिलरी वर्ब आना ही आना है, तो यहाँ पे एक्सिलरी वर्ब लगाओ ना, तो यहाँ पे इसका एक्सिलरी वर्ब आ जाएगा गाइस डिड, ठीक है, तब जाके चीजें आपके लिए सही होंगे, ठीक है। चलो होप करता हूँ गाइज आपको ये चीजें पसंद आई होगी। ओके चलो गाइज, तो बस गाइज आज के लिए इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, और और नेक्स्ट जो भी इसके कॉन्सेप्ट और बच गए हैं, बहुत सारे क्वेश्चन बच गए हैं गाइस, ठीक है, इसमें तो मैं अभी नेक्स्ट वीडियो में करवा दूंगा। ओके, इसका एक और पार्ट में ला दूंगा SYNTAX के, उसके बाद SYNTAX कंप्लीट, उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर पढ़ाएंगे, कोई सा भी वॉइस चाहे नरेशन चाहे कोई भी, ठीक है। चलो होप करता हूँ गाइज आज की क्लास में आपको मजा आया होगा, कुछ जानने को सीखने को मिला होगा। यदि गाइज ऐसा हुआ तो प्लीज आप लाइक एंड शेयर जरूर कर सकते हैं, कमेंट करके बताना कैसा रहा गाइज क्लास। और हाँ गाइज, परीक्षा ऐप को डाउनलोड करो और अपना टेस्ट सीरीज लगाओ मस्त लेवल का। चलो गाइज मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।